ये देखिए स्टूडेंट्स आपके पास सिक्सटीन माइनस एट क्या हो गया है? एट हो गया है। और अब आप इसको बड़ा बनाने के लिए क्या करेंगे? वन है हमारे पास तो हम लोग वन नीचे ले आएँगे। इट बिकम एटी वन अब आपने मल्टीप्लाई किया है फोर से तो आपके पास नाइन्टी सिक्स आ गया है। और जब आपने ट्वेंटी फोर को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो आपके पास सेवेंटी टू है, जो कि एटी वन से छोटा है, क्योंकि हमें डिवीजन में या तो वैल्यू इक्वल चाहिए होती है या फिर छोटी चाहिए होती है। फिर क्या होगा, हम लोग किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं? थ्री से। You will put three here और अब आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा? Seventy two seventy two and you will minus अब आप इसको माइनस करेंगे। डिवीजन में हम लोग क्या करते हैं? माइनस करते हैं वैल्यूज के साथ, ताकि हमारे पास एक एग्जैक्ट फिगर में आंसर आ जाए। फिर क्या करेंगे? You will take borrow from here, it become eleven, eleven minus two is equal to nine, here seven is left and seven minus seven equal to zero, जो कि आप पुट करें या ना करें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आपके पास क्या है, ऊपर डिजिट्स खत्म हो चुके हैं, फाइव भी नीचे उतर गया है, सिक्स भी एंड वन भी। Here you have no digit, और जब आपके पास डिजिट नहीं होता तो मैंने अभी आपको एक क्वेश्चन करवाया है, तो फिर you will put point here, point put करते हैं ताकि आप लोग जो है फिगर कंप्लीट करें और आप लोग डिवाइड कर सकें, because nine is smaller than twenty four and you will, आपने पॉइंट पुट कर दिया ना, and you will zero, put zero here, it become ninety, ये नाइन्टी बन गया है। अब आपके पास क्या करना है, आपने नाइन्टी से या तो वैल्यू छोटी लेनी है या फिर एग्जैक्ट नाइन्टी लेनी है। नाइन्टी है आपके पास, नो, नाइन्टी सिक्स जो कि नाइन्टी से बड़ा आ गया है, तो फिर अब आप लोग क्या करेंगे, थ्री से अगेन मल्टीप्लाई करेंगे, तो आपके पास क्या आ गया, seventy two, and you will put three here and seventy two here, and you will minus seventy two from ninety and the answer is one. ये देखें कि अब आपके पास जीरो है, जीरो में से माइनस नहीं हो सकते two, and you will take borrow from here, ten minus two equal to eight and eight is left, eight minus seven equal to one, eighteen फिर छोटा हो गया। देखिए जब अब छोटा हो जाता है तो हमें बार बार पॉइंट नहीं लगाना, पॉइंट सिर्फ एक दफा लगाना है, और जब हमें जितनी बार जीरो हमें जरूरत पड़ेगी तो हम लोग जीरो हम लोग लगा सकते हैं। पॉइंट हमने जस्ट एक दफा पुट करना है। हमने पॉइंट लगा दिया, ये फिर एटीन है, ये छोटा है, हमें बस यहाँ पे कोई डिजिट नहीं है जो हम नीचे लेके आए कि इसको बड़ा बनाएं, तो हम क्या करेंगे, पॉइंट लगा हुआ है तो है we will put zero here. Understand students, हम लोग यहाँ पर जीरो पुट करेंगे। अब वन एटी है, अब वन एटी को हमने ये देखना है कि वन एटी कहाँ आ रहा है। ये देखें कि यहाँ पर टू सिक्सटीन है, वन नाइन्टी टू बड़ा है, और हमारे पास यहाँ पे क्या है, सेवन से मल्टीप्लाई करें तो वन सिक्सटी एट है, और हम लोग फौरन छोटी वैल्यू लेते हैं। देखिए वन फोर्टी फोर भी तो छोटी है, लेकिन हमने ये वैल्यू नहीं इसलिए ली क्योंकि हमने फौरन छोटी लेनी है। वन सिक्सटी एट भी छोटी है ना, वन सिक्सटी एट के बाद जब हम एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन नाइन्टी टू हो रही है, तो वन सिक्सटी एट जो है वो फौरन वन एटी से छोटी है।
अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स, क्योंकि इसके 168 के बाद फौरन जो आ रही है वो वैल्यू नेक्स्ट पे वो 192 आ रही है। 7 के बाद मल्टीप्लाई 8 से करेंगे तो 192 हो जाता है, 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 168 आ रहा है। ये देखिए स्टूडेंट्स, अब आपने क्या करना है, और एक और बात आपने ये याद रखनी है कि वैल्यू उसके नीचे ही आए। जैसे मैंने यहाँ पे 4 3 में से 2 माइनस किया तो 1 इसके बिल्कुल नीचे आ रहा है, ये इसके नीचे डिजिट आ रहा है और ये बिल्कुल नीचे आ रहा है। फिर इसी तरीके से ये माइनस हुआ है तो ये इसके नीचे आ रहा है और ये 5 जैसे उतरा है, ये बिल्कुल ऐसे उसके नीचे जहाँ पे माइनस करते जा रहे हैं उसके बिल्कुल डिजिट के बिल्कुल नीचे डिजिट आना चाहिए, ठीक है। अब ये माइनस करेंगे आप 10 में से यहाँ से बोरो लेंगे, 7 is left and 10 minus 8 equal to 2 and 7 minus 1 equal to 1, और ये 1 में से 1 ये तो 0। हमारे पास पॉइंट लगा हुआ है क्योंकि 12 जो है वो किससे छोटा हो गया 24 से, and you will put 0 here, it become 120। हमारे पास 24 को 5 से मल्टीप्लाई करें तो 120 आ रहा है, जो कि क्या है, इक्वल है वैल्यू 120 के, and you will put 120 here and you will minus and answer is 0। ये देखें अब हमारे पास पॉइंट लगाने से क्या हो गया है कि आंसर है हमारे पास आ गया है 0 आ गया, फुली डिवाइड हो गया है। अब ये हमारे पास नाउ दिस इज क्वोशेंट, ये अब आपके पास क्या है quotient, yes this is dividend, this is divisor, divisor and this is remainder. ये क्या है आपके पास रिमाइंडर है। होप सो कि आप लोगों को समझ आ गई होगी।
जी स्टूडेंट्स, आपको पिछले लेक्चर में डिवीजन की कंप्लीट डिस्क्रिप्शन और रिकैप दिया गया था और डिटेल्स दी गई थी कि आपने डिवीजन को कैसे लेके चलना है और डिवीजन होती क्या है। और इस लेक्चर में आपको डिटेल से डिवीजन दी गई है और अब आपके पास क्वेश्चंस हैं, question number 12 and 13। You have 6 part in, uh, question number 12 and you have also 6 part, uh, in question number 3। और ये आपका टास्क है 3 डेज़ का जो आपने 3 डेज़ में कंप्लीट करना है। अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स, ये उसी तरीके से आपने परफॉर्म करने हैं क्वेश्चंस जैसे आपको वीडियो में बताए गए हैं। Now I have a mental maths question, what is the next number in sequence. ये आपको एक सीक्वेंस दी गई है, आपने इसमें से ये बताना है कि यहाँ पर कौन सा नंबर आता है। आपने ये अपना माइंड यूज करना।